शक्ति दो चाहे वो तंतरमंतर से रुके हुए हो चाहे वो ग्रहों से रुके हुए हो मेरी बुद्धी से रुके हुए हो जा कोई भी कारण हो अब सब कारणों की स्वामनी हो जैसे दोस्तो छोटा बच्चा मां के चर्णों में चाता है उसको कोश्मी चाहिए मां कोई कहता ह मुझे यह नहीं जानता कि जह मुझे किसी स्टोर से लाके देगी मा, कहीं से घ्रीद करके लाके देगी, किस से मांग करके लाएगी, वो मां कोई कहता है जब आपके अंतर में ऐसी भावना आ जाएगी कि मा सुरस्व है मा शक्ति सुरूपनी है मा सब कुछ करने वाली है तो आप सोचें उसी वक्त से आपका कल्यान हो जाएगा और आपके सब अबरोध जो है नश्ट हो जाएगे अपर आप इसको श्रदा के साथ करें अच्छे डंक से करें जे लगबग सभी कारियों को खोलने वाला मंतर है और जैसे ही आप पूजा से उठें वो पासना से उठें थोड़ा सा दूद पिएं मा परसन होती है जब सादक दूद पीता है और दूद पहले मां के चरनों में रख दें तो अच्छा होगा और उसके पस्चाथ जोगा आपने काली मिर्च रखी थी उनको जला दें अगर आपके पास हवनकुंड है ऐसा कोई सादन है उसमें जला दें नहीं तो तवे के उपर रख करके जला दें पोवन में जला दें बस जला दें जलाने के बाद उनको फैंक दें और मां का शुकरिया करें कहीं नजर का दोश हो कहीं कोई और दोश हो तो सब दोश दोस्तों इससे नश्ट हो जाते हैं यह बहुत ही सुन्दर प्रजोग है और मैं हजारों हजारों लोगों का अनुपभव किया हुआ बहुत लोगों ने किया और सभी को लगभग सफलता मिली तो आपको भी मिलेगी बहुत अद्धा स्वामी जी जहां एक बाद आपने कही कि ये जो चालिस मिनुट के करीब ये दो माला के करीब यहां है और पेलने को प्कारीब से लिएंग . ऐस क सबस्क्राइए तरशासा ने और 40 ज slaves इंसे मान भी 14-18 कोrasy युजा टानी से टा से का सिभzen सत्रतन हैं दो हमारी एक पर गिया हमारे निरिए निर्मलता यहां और खालना की कलाएब है तो यहां एक तो हमने बताया कि एक बेसिक जो है 40 जन तक आप और साथ-साथ बागी उपाई भी कर सकते हैं कैसे मतलब अगर बाकी उपायों के बारे में जातें कि एक तो पीसक को करने के फिस्चाथ फिर बिटे का की करनें जैसे आम एक बेस बना लेंगे जैसे आपने नीम बना ली, नीम बनाने के बाद दिवार डाल दी, शत डाल दी, पर अभी विंडो विंडो लगाएंगे, तब एसी लाएं घर में, जब तब बखी चीज़ें लाएंगे तो सरक्षत होगा, तो बेस यह बहुत जरूरी है, और बेस इतना जरूरी है कि उसके बना आगे नीचल पाएंगे, और इसमें इष्ट आपके माता जी होने चाहिए, जिनके इष्ट महा काली जी हैं, दरूगा जी हैं, स्बसे जरूरी है कि माँ के साथ प्यार होना, अपने अपको एक्चिनी करने की जरूरत है उनके साथ, और आप सबसे आपके से झाल गरई कि अनुभाव आपका अपना होगा हम अभी तक बार बार दूसरों पर निर्भर कर रहे थे ये पहली बार ऐसा एक ऐसा मंच आपको मिल रहा है जहां प्रयास आप खुद कर सकते हैं तो सबसे बड़ी बात कितनी बड़ी शक्ति मिलती है स्वामी जी मतलब कहीं न कहीं अगर म देरी जंदगी में प्रॉब्लम है मैं इंतजार ही करती रहती हूं कि कोई और आएगा मैं किसी के पास जाओंगी तब चेंज होगा यहां एक ऐसा माध्या मिल रहा है इसे आप और किसी भी धर्म से जुड़े हों कि किसी भी रिलेशन से हो और जो ग्यान है ना कनुप्रिय और उधार का होता है ग्यान दूसरे का अनुपव हो सकता है अगर आपको जाना है तो आपको अपना ही अनुपव चाहिए कभी कभी ग्यान के सुन्दर सुन्दर शब्दों में आप खो सकते हैं कहीं कहीं ग्यान में उल्ज सकते हैं कहीं कहीं ग्यान आपको अहंकारी बना स और आप जैसे कोई पहलवान चर्चाई करते रहें पहलवानी के बारे में, कुष्टी के बारे में, मैदान के बारे में, अखाडे के बारे में, डाइट के बारे में, कुछ करें ही नहीं, वो इतनी बढ़िया बात करते रहें, बढ़िया बात करते रहें, सुनने में भी अना कब हो गया अगर थोड़ा सा भी हो गया आप फूले नहीं समाएंगे आप सुचें कि मैंने किया आप देखें जैसे एक बच्चा चलना सीखता है जब उसको कितनी खुशी होती होगी सोचता होगा मैं उगली पकड़ता था माम की रोज पिता की रोज भाई की रोज आज मैं खुद चल रहा हूं मैं वाकर का सहारा लेता था चल रहा हूं उसके बाद भागने भी लगता है और भूल भी जाता है कि मैं सीखता था इसी तरह जो अध्यात में कनुपभ हैं कनुप हुआ है आपके गुरु आपका मार्कदर्शन करते रहते हैं और सच में धीरे-धीरे-धीरे आपको पता भी नीचलता आपका कया कल्प हो जाता है आप एक дूसरे इंसान बन जाते हैं दोस्तों जितने भी लोगों को अनुभव हुआ हो काम हुआ गां हो ज्यादा हुआ हो आप उनमें कोई परिवर्तन देख सकते हो निश्चत रूप से किसी भी व्यक्ति में और वह अनुभाव विदिन आवर विदिन में टुदिन सेकंड हो सकता है वो सेकंड का ही होता है एक बात को जाद रखना वो सेकंड ही आपको परिवर्तन शील कर देता है आपकी जिन्दगी को बदल रेता है एक जो मोड आता है जैसे कि आपने कहा कि जब बच्चा चलना शुरू कर देता है तो बच्चे को तो अचीवमेंट होती है उसकी माबाप को कितनी खुशी होती है तो अगर हम सारी बेसाखिया छोड़कर चलने लग जाएंगे तो अगर परमा मात्मा है वो पिता है तो वो किसी को भूखा नहीं रखता फिर भी देता है कभी खुशो के देता होगा पूर्व जनमों के बल पे उस कहता है तो उन्हें फिर दोबारा जनम लिया था वो बादे किये थे प्रॉमिस किये थे तो फिर भूल गया दुखी होता होगा आप मां के साथ, बच्छों के साथ, पती पतनी के साथ, तो कितने इज़त देते हैं हमें को, टीचर के साथ, तो जो उपर वाला है, जब हम जाएंगे, तो कितने इज़त देगा, अंदाजा लगा से लिए हैं? ने, definitely, and in fact, it's a beautiful relationship we can have. यहीं से वो रिष्टा जो है, वो शुरू हो जाता, जिसे हम भूल चुके थे, और जैसा कि कहा स्वामेचीने कि ये शुरुवात है, ये बेस है, ये नीम है, इसे अभी से, आज से बनाना शुरू करें, जब लग रहा है अगर कहीं, और हमें से अब हरे को लग रहा है, कि हम कहीं रुके हुए हैं, किसी ने किसी यात्रा पे जाते जाते रुके हुए हैं, चाहे वो काम से संबंदित है, रिष्टों में है, ये प्रियास करके देखें, अपने अनुभव हमासा ज़रूर शेयर करें, तक यू सो मच नवस्कार, करनो जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ए खोफ डिगाहिए, ए आत बादाये, शफ बाद बनों में, ए बाद बफाएए Blue, चिछ पाफ देळो में, किसी ये ये स्ट सकतरा, किसी वी बाठा, किसी योन इस बर si bajणा विजोड ए विंध में रूट विज ये bekommen su अब कहानिया लेंगी एक नया मोड बस पापा एक बार दादा जी उन प्रॉपर्टी के पेपर साइंग कर ले एक एक चीज के लिए मोहताच कर देंगे इस परिवार को फिर हम देखते हैं कि कार्तिक जी हमसे रिष्टा कैसे तोड़ पाएंगे क्या इस खुलासे के साथ आएगा एक नया मोड सुमन और कार्तिक के रिष्टे में रुख जाए दादा जी पलकों की छाओं में सिर्फ इमेजिन पर काशी सिर्फ इमेजिन पर कि कान इस कार्व करती हम आएगा इस सिर्फ एक जाना इस खुलासे कि इस इस प्याएब आएब आएब। एक फिकष्टे तना एवाब वे देख लॉब जाना है चुका बारका! चुका बारका! चुका बारका! चुका बारका! वो पंजाबी है! आ रहा है माम याद आ रहा है! मैंनो कोई और हिंट मिले गई है? चोटा सा क्लू कोई! बेटे वो सरपे पगडी रखते हैं! पंजाबी है? सरपे पगडी बांते हैं! येस! Akshay Kumar! चुका बारका! युका बारका! फम्हाँ बार चाली और जा रहीर अऑनलीस Be there at the Pharma Clinic's gala night! गुरुवे नमाहा काल की नक्षत्र की याग्यों की मार हो बद्दा की रुप हो दुआ की रफतार हो आओ सब सवार ले हम इश्वर के थार से सत्य से अध्यात्म से आर संस्कार से आ जूने हम सभी फिर एक नार से नमस्कार, स्प्रिच्वल विद्या की इस अगली कड़ी में आप सब का बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आपको इस बाद फिर याद दिला दें कि ये वो मंच है जिसमें सीधी हमारी आपकी बात होती है जीवन के किसी भी मोड पर खड़े हूँ हाँ कभी ऐसा लगता है कि जाहिद हम बिल्कुल अकिरे हैं लेकिन ऐसे में हर बार हम कहते हैं कि Linux कभी बें नहीं छूट सकता और साथ देती है Spiritual Vidya ये कार्षारम आपका अपना प्रोग्राम है इस कार्षारम में हमेशा हमें साथ मिला है हमें सानिट धंत होगत हुआ है ये कैसी विभूतइ का जिन्होंने अपना पूरा जीवल समर्पित किया है लोगों को आध्यात मिक्ता के और ले जाने के लिए और उन्हें सशक्त करने के लिए स्वयम विद्या का वो ध्यान देकर उन्हें ये बात बताना कि उन्में खुच शक्ती है एक देवता चिपा है उनके अपने अंतर हमारे साथ हैं His Holiness चामुंदा स्वामी जी उनका बहुत बहुत स्वाकत करते हैं स्वामी जी नमस्कार नमस्कार कन्नुप्रिया नमस्कार दोस्तो जय बगवान जय मातादी सच बात कहीं कन्नुप्रिया ने कि आपके अंतर में वो शक्तियां वो भूतियां शीपी पड़ी है कि आप बहुत कुछ कर सकते हो जैसे एक चोटा सा बीज आप देखें जो उसको नहीं जानता है ऐसे इसको फैंक देगा जो जानता है वो बीज को लगाएगा वो केला बीज क्रोड़ों बीज पैदा कर प पाएगा तो शास्तर ऐसा कहते हैं कि एक अकेला व्यक्ति काफी है पूरी स्रिष्टी को चेंज करने के लिए इतनी इश्वर ने बगवान ने ताक कर दी है पर हम अपनी शक्तियों का अपजोग नहीं कर पाते करते करते पता नहीं किसकी शक्ति की संपन्ता जा उसके खजाने को वो देख ले अनुपव कर दे और बांटना शुरू कर दे ऐसा खजाना जो कभी ना समापत होने वाला हूँ आप खुद तो समराट बनेंगे ही बाकी लोगों को भी समराट बना जाएंगे अध्यात में खजाने से स्पिरिचुल खजाने से तो कैसे पाना है उस खजाने को इसी चर्चा को कन्नुजी के साथ आगे बढ़ाते हैं स्वामी जी हर बार जब आप से बात करते हैं जब भी खड़ी की शुरुवात होती है एक ऐसी आशा की किरन मिलती है ऐसा लगता है कि अंधेरे में जी रहे होते हैं हम तो एक छोटी से किरन जो है वही उसे पकड़ के कि हमें ही वो खशमता है हम उस उचाई तक पहुंचाएं जिसके हम हगतार हैं जिसके हम इच्छुक भी होते हैं सामी जी हम तंतर की बात करते हैं एक छोटा सा रीकैप अपने साथियों के साथ करना चाहेंगे आप लेका था, तंतर एक टिक्नीक है, टिक्नीक यानि कि वो किस तरह से करती है, बहुत से दर्शक हमारे नए जोडते हैं, उनके साथ हम चाहिए कि आप शेयर करें कि क्या है तंतर विद्या जो है। उपरवाली शक्तियां हैं उनको जागरित करके व्यक्ति के भले के लिए उनका सदू पजोग करना तंतर है तंतर सीधी बात आपने एक बात कही कि हम सीधे आपको अपनी शक्तियों के साथ जोडते हैं मैं कहता हूँ कि तंतर सीधा आपको उस उपर वाले के साथ जोड़ता है जैसे बात वोई फिर एक बच्चे को चलना सिखाते हैं माता पिता जैसे वो चलने लगता है माता पिता कहां गाइब हो जाते हैं तो चलता रहता है तंतर से उन शक्तियों से कैसे काम लेना और भूबते भूबते उस पर्मपिता परमात्मा के चर्णों में चले जाना मोखष को पुरापत होना जैसे मैं कह सकता हूँ कि तंतर इह लोग से उस लोग तक पहुंचने की एक कला है तंतर भौतक सुखों को पूरन रूप से भोगते हुए मोक्ष तक जाने का एक सफर है और दूसरी बात इससे थोड़ा नीचे आ जाएं तंतर प्रतेक वनस्पती में भी जीवन टूंडता है तंतर प्रतेक वस्तू में कुछ ना कुछ ढूंडता है कि इसको ऐसा इस्तिमार करेंगे तो ऐसा होगा ऐसा करेंगे ऐसा होगा आजरवेद भी कहीं एक तंतर का रूप है आजरवेद को अध्यात्मिक्ता से जोड़ देते हैं तो वो भी तंतर हो जाता है जैसे कुछ जड़ी बुटियों को बांदा कहते है सीधी धर्ती पे पैदा ना हो करके जब किसी दूसरे पेड़ों पर पैदा हो जाती है तो उनको बांदा कहते है तो बांदा अलग अलग परजोगों के लिए किया जाता है उसके अलग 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 काम उनसे लिए जा सकते है तंतर ने खोज की कि हम दुनियादारी के विक्ति को सब चाहिए मानलो मैं त्याग में हो गया तो मेरी पत्नी त्याग में ही नहीं हो रही आप सब चाहेंगी सब कुछ चाहिए तो मैं उस ड्यूटी को भी पूरा करूं पर साथ में उसकी ड्यूटी को भी पूरा करूं मैं बैलन्स रखूं तो त्याग जूठा त्याग तंतर दोस्तों उसको कहरता कहता है तंतर भागने की बात नहीं करता तंतर जूजने की बात करता है तंतर जुकाने की बात नहीं करता जुकने की बात करता है और जुकने के साथ सत्या के आगे जुकना और तंतर देने की बात करता है, तंतर लेने की बात नहीं करता है, तंतर आपको जंगलों में जाने की बात नहीं कहता है, तंतर आपको तप करने की बात नहीं कहता है, तंतर आपको ऐसा नहीं कहता है, क्या पतनी से दूर रहो, बच्चों से दूर रहो, तंतर आपको पूरान राज़ योग के साथ, राज़ भोगते हुए, उस पर्मपिता प्रमात्मा तख, उस प्रवुता कोई शुर्ता कैसे पहुंच राए, उसकी बात बताता है. और आपको इतना कु आपको सुखों से नफर्त होने लगती है. कई तंतर इतना कुछ आपको दे देता है हो सब जुठा परतीत होने लगता है। हम कहते है माया जुठी है, संसार जुठा है। तंतर काता नहीं तुम ऐसे नहीं मानूगी है कितने संत कहते हैं रोज कहते हैं। तंतर कहता है, तंतर कहता है, मैं तुम्हें अनुपव कराऊंगा, तो अनुपव कौन कराता है, साइंस, तो मैं ऐसा कहूंगा कि तंतर वग्यान के बहुत समीप है, तंतर आपको अनुपवों से गुजरते, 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 ऐसे इस्तिती में रे जाता है, जहां सिर सब्सक्राइब तो यू बाइ विसितर्सकावरिज डॉट कॉम बेस्ट्रावल इन्शूरंस फर युए से विसितर्स अलो जी आगा है मैंजिन का इक और मया रियालिटी शो मुंभाई दी कुडिया अरिया साथे गाउं इटे मुंभाईदी लडगियां एखक बंचाप का आओं बेसी गयलों का दिल अजहलाएंगी इस प्रेसेंचेंज वीडियां परियुक्ताव कर दो जानता हूँ मोर हर कदम मुला जमुनिया से दूर ले जाएगा लेकिन आज आज फर्स के आगे प्यार मजबूर है यह मोर परिक्षा की गड़ी है मैं हार नहीं मानूँगा उम्मीद नहीं छोड़ूगा आज दै हो ही जाएगा समय जादा ताकतवर है यह मोर प्यार जमुनिया सिर्फ इमाचिन पर और बहुत जरूरी है आपका आना जोती गोदभराई स्पेशल सिर्फ इमाचिन पर बहुत संदर तो जहां हम कहां कहां तलाच रहे थे मोक्ष की बात करते थे हम परे होने की बात करते थे माया के जाल से दूर होने की बात करते थे आज स्वामी जी ने उसे इतना आसान कर दिया और कहा कि सब कुछ भोगते हुए सब कुछ जीते हुए भी हम ultimately उस तक बहुंच सकते हैं जो हमारी मन्जिल है बहुत संदर स्वामी जी है और हम ये पूरी जो यात्रा कर रहे हैं आपके साथ ये हमारा बहुत बड़ा सभाग्य है आप सबसे हम यही कहेंगे कि इस जो साथ मिला है उसका पूरा लाव उठाए जो जो बात कर रहे हैं उसे सिर्फ बात ना रखे क्योंकि बार बार स्वामी जी आप यही कहते हैं कि बात करने से तो फिर बात खत्म हो जाती है उसे अपने जीवन में इंप्लिमेंट करें ये एक प्रयास साथ मिलकर करें ये जर्नी ये यात्रा हम साथ करें हमें एक साथ मिला है, जिसके साथ हम आगे बढ़ सकते हैं सामी जी हम कई आस्पेक्स ले चुके हैं आकरशन की बात कर चुके हैं, वशी करन की बात कर चुके हैं लेकिन जब स्तंभन की बात है, तो बहुत बार ये देखा गया है मन में ये सवाल उठता है कि क्या पढ़ाई को रोक दिया जा सकता है कई भार लगता है कि मेरे बच्चे की पढ़ाई रुख गई है आगे फॉरें जाके पढ़ना चाहता था वो विदेश जाके नहीं पढ़ पा रहा ऐसे में कुछ आप सिल्यूशन बता पाएंगे ऐसे में बेटा कभी-कभी बहुत सी स्थितिया ऐसे हुई कुछ बच्चे बाहर स्टडी के लिए गए पढ़ने के लिए गए और जैसे MBBS कर ली PG करने के लिए रेजिदेंसी करने के लिए गए तो रोक दिया गया उनको किसी स्थिति से कहीं वो फैलोशिप कर रहे हैं रोक दिया गया कोई बच्चा बहुत इंटेलिजेटन था एकदम कुछ आइसी स्थितिया आई कि बच्चा बच्चे ने पढ़ना बंद कर दिया इसके लिए बहुत कुछ दोस्तों किया जा सकता है कहीं पे वो छोटा बद्यारती हो बड़ा हो उसकी स्टडी की बात रुक गई सेम अपाये तो वो ही होंगे जो आपको मूल मंतर मैंने पहले बताया था उस मंतर का जाप करके काली मिर्चात में ले करके उसको जलाना है चालिस दिन तक इस से स्तंबन जो है वो ठीक हो जाएगा इस से थोड़ा सा खुलना शुरू हो जाएगा बच्चा फिर साथ में ज्यादा से ज्यादा ओम, एम, हरीम, कलीम, चामुंडाई विचे का जाप करना है पर जहां जरूर ओम लगाना है आपको मैं बहुत बार मना करता हूँ पर अब विद्या के लिए कुछ कर रहे हैं तो आपको जरूर ओम लगाना है और इसके साथ जोस्तो श्री गाईत्री जी का जाप आपको करना होगा मां गाईत्री अवेद्दों की माता है और ऐसा कहा जाता है कि वेद गाईत्री मान के दोरा ही प्रग्ट हुए वेद सबसे प्राचीन है और गाईत्री जी के प्रजोग भी इतने प्राचीन है कि उनके दोरा बहुत कुछ किया जा सकता है बहुत कम लोगों को पता होगा कि श्री गाहित्री जी का जो मंतर है उसके लग लग हिस्से हैं वो तीन विद्धों से लिए गए एक हिस्सा एक वेद्ध से लिया गया दूसरा दूसरे वेद्ध से लिया गया तीसरा तीसरे वेद्ध से लिया गया फिर उनको रिशियों ने म पिक्चर रखनी है गाहित्री मां की तस्वीर रखनी है और साथ में कम से कम अब 24 जार जाप तो जरूर करें 24,000 और गाहित्री जी का थोड़ा सा सुमुहे कुरूप से जाप करें सुमुहे कुरूप से जाप पुरिवार के दो लोग तीन लोग बैठ जाएं तो गाहित्री जी का पाठ करें सहस्वर उंचे स्वर में जैसे उंचे स्वर में पाठ करते हैं घर का वातावर्न बाकी वाइब्रेशन चेंज हो जाती है जैसे फोड़ा चेंज हो जाए फिर गाहित्री जी का जाप करें अगर आपका बच्चा कर सकता है तो बहुत बड़ी बात होगी जैसे चोवीस जार मंतर का जाप आपका पूरा हो जाए तो उसके जैसे कहते हैए जितना हम जाप करें उसका दselम हिस्सा अहबन करें द ripple करें लकड़ी को ना जलाएं अगर आपको खैर की लकड़ी मिल जाती है तो खैर की लकड़ी से हवन कर सकते हैं खैर की लकड़ी ना मिले तो नारियल से हवन करें गी की आउती दें हवन समगरी अच्छी वाली प्रजोग करें हो सके तो सफेद कनेर के फूल करन के फूल भी कहते हैं कनेर के फूल कहते हैं तो एक फूल ले लें उसको घी लगा करके थोड़ा शायद लगा करके फिर उस बच्चे से होती को दुलवाएं जैसे 24 जार हवन किया आपने तो तीवी फूल से दे देते हैं तो आप सोचिए कि आज से ही आपके बच्चे को नई शक्ती मिली उसके बाद जोसकी भूती बनेगी भूती बनेगी बसम बनेगी उस बसम को बच्चे के मस्तक पे लगाएं बच्चे के गले में लगाएं उसको खाने में खाने के लिए बच् पाइतरी जी के जाप को ना शोड़ें तो ऐसा दोस्तों कोई कारण नहीं है कि जो बच्चा पढ़ने से रुक गया था वो ना पढ़ना शुरू करें जे बहुत अनुपव सिद्व प्रजोग है और अनुपव वाला ही प्रजोग है क्योंकि जब मैंने 20 साल पहले 25 साल पहले सीखा तो नई बात थी तो आज तो हजारों बच्चों का अनुपव है और उसके लिए अगर सर्च करने वारे हैं अगर तो प्रैमरी क्लाव कर रुक गया प्रैमरी मीन के जो आपकी में डिगरी है बैचुलर डिगरी तक कह सकता हूं उसके बाद आपकी रिसर्च कर रहे है और टेक्निकल कर रहे हैं तो उसके लिए अलग से गाहितरी जी के परजोग हैं मेडिकल कर रहे हैं तो उसके लिए अलग से गाहितरी जी के परजोग हैं आप संगीत के लिए कर रहे हैं उसके लिए अलग गाहितरी जी के परजोग हैं तो उनकी चर्चा कभी फिर करनू जी के साथ करेंगे गाहित्री पुर्योग में मैं प्रॉमिस करता हूँ कि जरूर करेंगे पर जहां के स्टड़ी का स्थम्बन हो गया उसके लिए जै बहुत अच्छा पुर्जोग है गाहित्री बंतर आप जानते हैं फिर भी एक बार मैं बताना चाहता हूं आप नोट कर सकते ह ओम खेर पुत्राय विद्महे अम्रित्तत्वाय धीमही तन्यों चंद्रह प्रचोदयात ओम खेर पुत्राय विद्महे अम्रित्तत्वाय धीमही तन्यों चंद्रह प्रचोदयात तो स्वामी जी ये तो बात रही कि अगर एजुकेशन में कहीं लगता है कि रुकावट आ रही है ऐसे ही जिन्दगी में बहुत बार यह देखा है गया जैसे हमने पहले भी चर्चा की थी कि विवाह नहीं हो पा रहा जहे जनम पत्री भी कह रही है सारी स्टार सारी बाते सही एट नहीं लग रहे हैं लेकिन लगता है कि नहीं शादी नहीं हूपारी कुई नहीं चीज है जो रोक देती है ऐसे में भी का संधन हो सकता है और फिर उसके कोई असान एक ऐसा उपाए जů स्वाइम कर पाए कभी-कभी बेटा स्टम्त होता है या या कभी-कभी और कारण ह सकता हूं तो कि उसके पस्चाट फिर लगता है आपको के शादी की स्तिती हो गई शादी नहीं हो पा रही इस्तंबन की बात है तो सब से पहले इसमें थोड़ा सामें जोतश्वग्यान का सहारा लेना पड़ेगा पहले नंबर पर हमें देखना पड़ेगा कि आपके वर्षफल में इस साल शादी का जोग है कि नहीं है कभी कभी कुंड़ी से कनुप्रिया नहीं पता चलता है जन्म कुंड़ी से जब हम एन्यूल चार्ट बनाते हैं तो उससे पता चल जाता है तो एन्यूल चार्ट के अपर चलन थोड़ा कम हो गया पर है वो दक्ष है हमें सब कुछ बताने में जो हमारे हम तो आप जाते है कि आपके जन्म दिन से शुरू होता है तो जन्म दिन से पहले एक महिना बनवाएं ताकि अगर जिस दिन आपके नएगरा चेंज हो रहे है उस दिन को यह पाया गए तो किये जा सके और जन्म खुम्जौर होता है तर्यकर उस्में चलाजाथा शिक्स्त में चला गया एइथ चलागा्ए क्वील्थ में चला गया तो भी शादी की दिखते आती है तो सेवन्त हो उसका लौड़ जो है वो पती होता है जो दोनों स्ट्रॉंग होने के पस्चाथ नमाश कुंड़ी का जरूर दोस्तों विचार करें आप कभी किसी जोत्षी के पास जाएं तो उनको अपनी नमाश कुंड़ी देखने के लिए जरूर कहें नमाश कुन्रडी से मैरिट लाइफ के बारे में आपके हस्पेंट कैसे होंगे कैसी मैरिट लाइफ हो सकती है कैसी दिखते आ सकती है और जो आपकी कमिया है वो आप में पती में ना हो अगर आप बहुत गुस्से वाली है तो पती थोड़ा जुकने वाले हो अगर पती बहुत स्ट्रॉंग है तो पतनी जुकने वाली हो दोनों ही तर्वार लेकर बैठे हैं तो जिंदगी नहीं चलेगी इसलिए नमाश कुंड़ी जे पताती है कि कैसा पती ढूंडे लोग पूछते हैं कि किस दिशा में मिलेगा, किस शहर में मिलेगा तो ऐसा आज के जुक में पता लगाना बड़ा कठन है क्योंकि हो सकता हो पैदा जहां हुआ हो चला किस दूसरी दिशा में गया हो जब आप ढूंडने जाए तो किसी तीसरी दिशा में चला गया हो फास्ट लाइफ हो गई तो आप किस तरह का पती चाहिए होगा जा किस तरह का कौन से ग्रहा हो वाला चाहिए वो नवाश कुंड़ी बताएगी सेवन तो उसे सबंदेताब स्टोंज पैनले यह आपको किसी इस्टालोजर से ही पूछना पड़ेगा इसके पश्चात फिर दो अपाय मैं बता रहा हूं उन उपायों को करें इस से पहले यह सामिशी नवाश का भी शाथ शादी के लिए आप देखो भी के आरस उसको बनी होती पूरी पराने पहले भी बनी होती थी पर उसको देखते काम लोगा हम जण distinguली देखते हैं, जोट्षी भी व्यास्त हैं और आप लोग भी व्यास्त हो, तो कभी-कभी आपने फैसला किया ही होता है कि जहां करना नहीं करना ऐसे हम चले जाते हैं, तो हमें नमाश कुनलडी का जो है, वो हमें बहुत अच्छा मारगी दर्शन देती, इवन कोई आप दोस्तों दो पाएं हैं, जो शादी के लिए आपको करने चाहिए, इसमें एक छोटा सा जैसे हम बात कर रहे थे, वनस्पती तंतर की, एक छोटा सा प्रजोग आपको बता रहे हैं, जे तंतर से भी सबंदत है, मंतर से भी सबंदत है, और कोई भी प्रजोग हो, किसी भी त चीजें आपको कठी करनी है शुकल प्रक्ष के पहले थ्रस्टे को जा ऐसा कहलें कि अमावस्या के पश्चात जो गुरुवार प्रसपतिवार थ्रस्टे वीरवार आता है उस दिन आपको कुछ चीजें कठी करनी है जैसे साथ हल्दी की गांटें साथ गुड के पीस ले ले साथ सुपारी ले ले साथ लॉंग ले ले साथ लैची ले ले और आप देखते होंगे कभी कभी डॉलर जांक वार्टर जैलो कलर के मिल जाते हैं गोल्डन जैसे तो साथ वो ले ले उसके बीच एक पंच दिशा चोटा जंतर रख लें जाब होजपत्तर के उपर लिख करके रख लें और सभी चीजों को कठा करके पीले कपड़े में बांद करके थोड़ी सी चने की दाल अंदर रखें और थोड़े शोहारे रख लें शोहारे को खारक बोलते हैं गुज्राती में तो हिंदी में शोहारा ही बोलते हैं जैसे ड्राइख जूर होती जैसे ऐसा कह सकते हो तो उनको रखने के पश्चाथ बीले कपड़े में बांद करके किसी पीथल के डिबे में रख दे लड़की का पिता रख दे, लड़की का भाई रख दे, जा कोई प्युत्तर दोस्त भाई जैसा वो रख दे, तो उनको टच नहीं करे कोई, ना उससे कोई छेडशार करें, तो लगबग 27th रस्डे तक जो है कोई ना कोई अच्छा रिष्टा आने की बाद अच्छी शादी क होती रहे, मा कृपा करे, बहुत शक्ती कृपा करे, सुपरिचल विद्या का आपका करनुपुरिया जी का साथ सदा बना रहे, इसी प्रार्तना के साथ आप सबसे इजाजत रहता हूं. मास्तित रहे, मिला जो होती है, मैं सबस्क्राइब करनुपुरिया साथ मेर्टिया है, मुम्बाई जी लडगिया शकलते नहीं, और डॉले शोले ते मर्दिनेट। या इज्टाइल चाहिता, स्टाइल है. एक्सक्यूज मी और यहां कोई गाइड लिलेगा आठ मुंबई की लड़कियां, एक बंचाप का गाउं जो जीते की गाउवालों का दिल बही कहलाएगी देजी गर्व, सिर्फ इमाजिन पर is presented by New York Life. Life is beautiful with a company you keep. कितनी सुंगर है न हमारी सुरा अपने आई बाबा का भी कितना खयाल रखी है किसे अच्छे सिखरादे में मेरी बेटे की शादी हो जाए पस हमारी कला ही हमारा अभिशाप हमारा साथी तो हर कोई बनना चाता अगर सुहाग, कोई नहीं क्या सुहागन बन बाएगी लाउनी पर थिरक्ती स्वरा, स्वरा राजित, सर्वगुन संपन, सिर्फ इमाजन पर ब्लू, सिर्फ इमाजन पर सज धज के आएंगे एक से एक महमान होगा चम के नाचकाना और बहुत जरूरी है आपका आना जोती गोदभराई स्पेशल, सिर्फ इमाजन पर सजनी, आपने भाई को माम कर दें बाया सजनी बाया सजनी सब्सक्राइब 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 झाल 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 झाल